किसान भाइयों, आज की इस वीडियो पर हम आपको बताएंगे लहसुन की फसल पर आप साइज को कैसे बढ़ा सकते हैं, यानी कंद को आप किस प्रकार विकास कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा उपज उत्पादन आप अपनी लहसुन की फसल पर ले सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि क्या आप जो पेक्लोबुट्राजोल यानी एक प्रकार का प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करने वाले हैं, तो किसान भाइयों के यह भी कमेंट आ रहे हैं कि क्या हम अपनी लहसुन की फसल पर पीजीआर को स्प्रे करने के बाद स्टोरेज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्या हम पीजीआर के साथ यानी पेक्लोबुट्राजोल के साथ हम NPK का स्प्रे करें या ना करें, boron को मिलाएं या फिर ना मिलाएं, क्या हम लैम्डा साइलोथ्रीन या फिर एसीफेट या फिर फिप्रोनिल और जो एक कॉम्बिनेशन आता है फिप्रोनिल और इमिडाक्लोप्रिड, इनको मिक्स करके स्प्रे कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। इन सभी की जानकारी के लिए और पीजीआर को हमको कब और कितनी मात्रा पर स्प्रे करना चाहिए और क्या सावधानी रखनी चाहिए, इन सभी की जानकारी के लिए इस वीडियो को आपको अंत तक देखना होगा। मैं हूं आपका दोस्त शिव कुमार और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। लहसुन की फसल पर कंद के आकार को हम किस प्रकार वृद्धि कर सकते हैं और कंद की चमक और क्वालिटी को हम किस प्रकार हम बढ़ा सकते हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से हम बताने वाले हैं, तो कृपया ध्यान दीजिए। लहसुन की फसल पर न केवल आप कंद को बढ़ा पाएंगे बल्कि क्वालिटी को, चमक को भी इंक्रीज कर पाएंगे और स्टोरेज भी आप किस प्रकार कर सकते हैं। तो जब आपकी लहसुन की फसल लगभग 80, 85, 90 या फिर 95 दिन तक की होती है तो आपको एक स्प्रे करना है, वो करना है पेक्लोबुट्राजोल का। पेक्लोबुट्राजोल दो रेशो में आता है, एक तो आता है 23% वाला और एक आता है 40% वाला। तो जो 23% वाला आता है जिसमें सिजेंटा कंपनी की cultar पर आपको यही टेक्निकल मिल जाता है। जो cultar पर यानी पेक्लोबुट्राजोल 23% एस सी को आपको 70 से 80 एम एल स्प्रे करना है। कब? 80, 85, 90, 95 दिन की जब आपकी क्रॉप होती है, यानी 90 95 दिन की है फिर 80 85 दिन की है, तो आप पेक्लोबुट्राजोल का स्प्रे कर सकते हैं पहले सिंचाई करके। यदि आप पेक्लोबुट्राजोल जो 40% वाला आ रहा है, 40% एस सी, जो मुख्य रूप से सुमिटोमो का tabuli में आपको यही कॉम्बिनेशन मिल जाता है, तो इसका डोज जाता है प्रति एकड़ की दर से, हम आपको जानकारी बता रहे हैं, लगभग 50 एम एल प्रति एकड़ की दर से 150 लीटर पानी में मिक्स करके आप प्रयोग कर सकते हैं। जानकारी के लिए हम आपको बताना चाहते हैं कि पीजीआर एक प्रकार का प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर होता है हम जैसे ही अपनी फसलों पर पहले सिंचाई करें, सिंचाई करने के बाद जैसे ही आप पीजीआर यानी पैक्लोबुट्राजोल के बारे में हम बता रहे हैं, तो पैक्लोबुट्राजोल को आप जैसे ही स्प्रे करेंगे तो यह काम कैसे करेगा? यह काम ऐसे करेगा कि जो वेजिटेटिव ग्रोथ है, हाइट बढ़ रही है पत्तों की साइड, तो वह एक प्रकार की रेगुलेट हो जाएगी, यानी हाइट को यह रोक देगा और वही जो एनर्जी पत्तों को बढ़ाने में लग रही थी तो वही एनर्जी, ऊर्जा सारी की सारी कंद के आकार में बढ़ने के लिए लगेगी। तो वही एनर्जी डिवाइड हो जाएगी, यानी रेगुलेट हो जाएगी और कंद में सीधा सीधा हमको असर देखने के लिए मिलेगा। ऐसी दशा में जो कंद है वह तेजी से वृद्धि करने लगेगा। यह तो बात हो गई कि आप पीजीआर का स्प्रे कर सकते हैं पैक्लोबुट्राजोल का 80 85 90 95 दिन की जब आपकी लहसुन की क्रॉप होती है। तो याद रखना है लगभग एक तो आप काम जरूर करें कि 80 दिन के पहले आप पीजीआर का प्रयोग तो बिल्कुल ना करें लहसुन की फसल पर। सेकंड बात ये है कि जब आप पीजीआर का स्प्रे कर रहे हैं तो कंद के आकार में वृद्धि तो होगी, ये स्वाभाविक सी बात है, लेकिन हमारे किसान भाई बोल रहे हैं कि स्टोरेज क्या हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। स्टोरेज तो आप कर सकते हैं, लेकिन एक काम आपको ज़रूर करना है। वह काम कौन सा है कि जब आपकी लहसुन की फसल 70-75 दिन की होती है तो boron का आपको ज़रूर स्प्रे करना है। Boron बी ट्वेंटी परसेंट को 150 ग्राम लेना है और उसके साथ आपको मिक्स करना है जीरो बावन चौंतीस को एक किलोग्राम। इन दोनों को मिक्स करके एक बार हम और रिपीट कर रहे हैं, जब लहसुन की फसल 70-75 दिन की होती है, बी ट्वेंटी यानी boron को 150 ग्राम और NPK घुलनशील खाद जीरो बावन चौंतीस को एक किलोग्राम, इन दोनों को मिक्स करके 150 लीटर पानी में स्प्रे कर देना है। कब करना है? जब आपकी लहसुन की फसल 60, 70, 75 या फिर 80 दिन की भी होती है तो boron का प्रयोग आपको जरूर करना है। लेकिन कैसे करना है किसान मित्रों, सौ बात की एक बात यह है कि लहसुन की फसल पर क्वालिटी, ब्राइटनेस, चमक और स्टोरेज करना चाहते हैं आप और कंद को ठीक क्वालिटी देना चाहते हैं और कंद का जो छिलका होता है उसे मजबूत करना चाहते हैं, तो पैक्लोबुट्राजोल स्प्रे करने से पहले 10 से 15 दिन पहले आप boron को और जीरो बावन चौंतीस एन पी की घुलनशील खाद, इन दोनों को मिक्स करके स्प्रे आप कर सकते हैं। क्या हम पैक्लोबुट्राजोल के साथ NPK घुलनशील खाद को मिक्स कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? तो आप पैक्लोबुट्राजोल के साथ NPK घुलनशील खाद मिक्स तो कर सकते हैं, लेकिन हमारे हिसाब से, हमारे अनुभव के हिसाब से आप अलग-अलग ही स्प्रे करें तो ज़्यादा बेहतर आपको रिजल्ट मिल पाएगा। पहली बात। दूसरी बात, इसके साथ आप यानी पैक्लोबुट्राजोल के साथ लैम्डा साइलोथ्रीन या एसीफेट जैसी कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग भी कर सकते हैं।
इस प्रकार यदि आप अपनी लहसुन की फसल पर पहले सिंचाई करके पैक्लोबुट्राजोल का स्प्रे करेंगे और पैक्लोबुट्राजोल स्प्रे करने से पहले लगभग 10 से 15 दिन पहले आप boron और NPK घुलनशील खाद का स्प्रे जरूर करें। इससे लहसुन की फसल में न केवल कंद के आकार में वृद्धि होगी बल्कि आप स्टोरेज भी कर पाएंगे और बेहतरीन क्वालिटी की आपकी खेत से लहसुन की फसल का उत्पादन उपज मिल पाएगी। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें और यदि आपने हमें अभी तक इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो फॉलो ज़रूर कर लेना। धन्यवाद।